का इस वीडियो में एक पिहति मानत्टपुट जनकारी के साथ दोस्तों क्या आप चाहते हैं कि आपके घर में कोई वीभैक्त वीमार ना पड़े या फिर आप चाहते हैं कि आपके घर में कोई वीभैक्त डावएटिज का देटेज का मरीज है, उसकी प्रॉब्लम से इस्तमाल हम नहीं करते हैं और अगर आप इसका इस्तमाल सही धंसे करेंगे तो आप डाइबटीज, जोडों के दर्ग, कुरिश्ट्राल, मोटापा और ना जाने कितने प्रावलनस से खुद को या अपने पेरिवार के किसी वी सद्स को दूद रख सकते हैं और ना जाने कितनी प्रावलनस को जड़से, खतम भी आया जाए तो उसका असली स्वाद ही नहीं पता चल पाता है जैसे कि सामबर खाने का स्वाद बढ़ने वारा करीपत्ता दरसल सेद के लिए भी उतना फैदमंद होता है खासकर सुबह सुबह खाली पेट का सेवन किया जाए तो तो ना केवल आप अपने वजन को कंट्रोल कर सकते हैं बलकि पेट से समझेद के समस्याओं से निजाद भी पा सकते हैं करीपत्ता वे बिटामिन ए, बी, सी और बीटू बरपूर होता है इसलिए आपकी तचा, आँखो, खोन, आध को स्वस्त रखता है करीपत्ता सुबह खाले पेट खाने से कौन-कौन फायदे होते हैं आईए दोस्तों जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से पहला फायदा ब करीपत्ता कैलोरी बरन करने का काम भी तेजी से करता है इसके अलाव बाड़ी पर फैट जमा होने से बचता है रोज सुबह करीपत्ते के जूस या चाय पीने से आपका एनरजी लेवल और मेटाबलीज दोनों बढ़ते हैं दूसरा फायदा संक्रमट से बचाओ करने में कर पाय जाते हैं साथिस में पाय जाने वाली यही गुर्ड बैक्टेरिया और फंगल प्रभाव को कम करने में लाबकारी प्रडाम दे सकते हैं ऐसे में कहा जाता है कि करीपत्ते के फायदे से बचाओ में सामील है दोस्तों आप इसी तरह की हिल्थ से जुड़े और भी वीड हैं सुजन को करता है दूर करीपत्ते में कई सुजन रोभी गुर पाया जाते हैं जीसे सर्िब होने वाली धिकालीन कोका काम करने केतने पर प्रभाव रुप से काम खरता है ये इसके इसको प्रॉपाव है इसलिए इसका प्रभाव हर प्रेक्ट के सरी के अनुसार अलग-अलग हो सकता है चौथा फायदा दूर होती है भूलने की बिमारी दोस्तों कई आदेनों में यह बास सामने आई है कि करीपत्ता खाने से भूलने की बिमारी से बचा होता है अगर आप छोटी से छोटी को बढ़ाने में करता है मदद दोस्तों करी पत्ते में एंटी आउक्सिडेंट गुड़ पाया जाते हैं जो कई तरह के समस्याओं जैसे तंत्रिका तंत्र हिर्दर प्रडाली या गुर्दर समझेत विकार को दूर करने मदद करते हैं इदियाब 30-40 करी के पत्ते थोड़ा सा नेबू का रस एक इंच अध्रक एक चौथाई बड़ा टेबल इस्पून हल्दी पाउडर दो आउला या एक बड़ा टेबल इस्पून आउला पाउडर और एक चुटकी काला नमक या गुलावी नमक और हलका पानी डाल कर उसे अच्छी तरह से पीस लें और उसे छान आफ्र के समस्य को दूर करने में करीपत्त्त का सेवन बेदी उपयोगी साबित हो सकता है जो आपुअ शान सात्मों फायदा, डाइबेटीज में होता है फायदमंत, करीपत्ता एंसुलीन लेवल कल्टोर करके ब्रट सुगर के अस्तर को काबू करता है, इसके रहे जाना सुबह आठ से दस पत्ते खाएं, या पत्ती का रस निकाल कर खाली पेट पियें, करीपत्ते में पाईजनवले इसलिए डाइबेटीज रोगी हो करीपत्ता का सेवन अवस्ते करना चाहिए, आत्मों फायदा, दुरुस्त रहता है पाचंतंत्र, दोस्तों करीपत्ता पाचंतंत्र मजबूत करने में काफी सहायक होता है, खाली पेट करीपत्ता खाने से नय सिर्फ पेट की दर्थ की समस दिल का रखता है ख्याल, हिर्दा को सवस्त रखने की आलज के बहुत ही जरूरी है, दोस्तों हिर्दा समयदे विमार्यों के इलाज के लिए करीपत्ते का उपियोग एक कालगर आरुवेदिक अोसथ की रूप में लंबे समय से होता है, इसके आलाविपत्ता करूशनल को न यहाँ से ठीक नहीं होता है, कई बर किसी भी तरए के पौधे के पत्तों का इस्तमाल करने से इलर्जी हो सकती है, अगर आपको भी ऐसी शिकायत है तो ऐसे में करीपत्ते का इस्तमाल करना आप लिग संद्याख सब्त हो सकता है. इसके अलाव करी पता है एक तेल का इस्तमाल करने से आपके सर में कोई प्राबलमस हो तो इसका इस्तमाल करना बंद कर दें क्यूंकि कई बार या तेल हर किसी को सूट नहीं करता है मिलते हैं दस्तों के लिए बीडियों में ऐसी किसी रचे जनकारी के साथ तब तक के लिए आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए जय हिंद